Facebook ID का link कैसे copy करें आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपनी Facebook ID का link कैसे copy कर सकते हैं तो आईए जानते हैं तो यहाँ पर आपको इसके लिए सबसे पहले Facebook को open कर लेना है और यहाँ पर आपकी वो ID login होनी चाहिए जिसका भी आप link copy करना चाहते हैं उसके बाद आपको ऊपर ही अपनी एक profile picture का goal सा DP या फिर profile picture का icon मिल जाएगा इस पर आपको touch कर देना है टच करते ही यहाँ पर आपकी profile open हो जाएगी profile open करने के बाद आपको एक option मिलेगा add two story का इसके right side आपको एक option मिलेगा तीन डॉट का तो इन तीन डॉट पर touch कर दीजिए उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे एक option मिल जाएगा यौर profile link और यहाँ पर एक option है आप देख सकते हैं copy link यहाँ पर लिखा हुआ है copy link पर आप जैसे ही touch करेंगे यहाँ पर आपकी facebook id का link copy हो जाएगा तो यहाँ पर अब हम इसे अपने एक दोस्त को share कर देते हैं तो यहाँ पर whatsapp में जाते हैं और जिसको भी share करना है उसका contact इस तरह से open कर लीजिए उसके बाद type a message पर आपको दबा के रखना है और यहाँ पर एक option आजाएगा paste paste पर touch कर दीजिए उसके बाद send कर दीजिए अब यहाँ पर आपकी इस link पर कोई भी touch करेगा तो वो आपकी facebook id पर पहुँच जाएगा